इन दिनों ते वहारी सीजन चल रहा है दुरका पूजा और दश्यरा के बाद अब दीपों का पर्व दिवाली आने वारा है। इस पर्व को बुराई के प्रती अच्छाई का प्रतीक बाना जाता है। यह पर्व कार्तिक महा के अमावस्या तिथी को बनाई जाती है जिसमें मा लक्ष्मी की विशेस पूजा प्रदोशकाल में की जाती है। दीपों का पर्व दिवाली हिंदू के सबसे वड़े दिवारों में से एक है। इस वार यह पर्व 12 नवंबर 2023 को पड़ रहा है। इस साल कार्तिक महा की अमावस्या तिथी के दिवाली का त्योहार मनाया जाता है। अनुसार इस साल कार्तिक महा की अमावस्या तिथी 12 नवंबर 2023 को दुफेर 2 वज़ कर 44 मिनट पर शुरू होगी। और 13 नवंबर को दुफेर 2 वज़ कर 56 मिनट पर समाब धोगी। ऐसे में उद्यातिथी के अनुसार इस साल दिवाली का पर्व 12 नवंबर 2023 रविवार के दिन मनाया जाएगा। औराने कताओं के अनुसार दिपाबली का पर्व इसलिए धुन धाम से मनाया जाता है कि अयोध्या के राजा नरेश भगवान स्री राम अपनी पत्नी सीता और भाई लक्षमण के साथ लंका के राजा रावर का वद कनने के बाद 14 साल का बनवास काटने के बाद अपने घर अयोध्या वापस लोटी थे इसलिए अयोध्या वास्यों ने प्रभू स्री राम के स्वागत के लिए पूरी नगरी को दीपों से रोशन कर दिया था इसके बाद से ही इस दिन को दीपाबली के नाम से ये उत्सब पूरी देश भर में मनाया जाने लगा दिवागी के दिन मालक्षमी का पूजन प्रदोष्ट काल में किया जाता है अंचान के अनुसार 12 नवंबर को लक्षमी पूजा का शुमोरद शाम 5 वचकर 49 मिनट से शाम 7 वचकर 35 मिनट तक रहेगा इसकी अलावा दोसरा शुमोरद 12 नवंबर को रात 11 नवंबर 49 मिनट से लेकर देरात 12 बच कर 32 मिनट तक रहेगा दिवागी के दिन भगवान गणे इसके साथ ही मालक्षमी का भी पूजन किया जाता है मारकेंडिये पुरान की अनुसार एक समय धर्ती पर केवल अंधिरा था और प्रकाश की आविशकता थी उस समय तेज प्रकाश के साथ कमल की दिवाली के दिन यदि विधी मिन हान के साथ मालक्षमी का पूजन किया जाई तो कभी धन से जुडी सवस्याओं का सामना नहीं करना पड़ता दिवाली के दिन लक्षमी पूजा करने से जीवन में आ रही नेगटिविटी भी दूर होती है अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें